नमस्कार दोस्तों स्वागता है आप सब्सक्राइब के साथ में इस वीडियो में दोस्तों बात करें कि सुपीम कोड के आधियस को लेकर वहीं दूसरी तब सहती चाहर इकती सहार साथ में सिच्छा मित्नों के वारे में और एक्क्याबन अजास सिच्छक वरती का जो कि काफी लंबे समय से अब बैती इंतिजार करें इसके वारे में सारी अपडेट हम कवर करते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल न भूले जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता कि सुपीम कोड की तरफ से अंत्रते जो अप पर 60-60 ना आई इसके अलावा कुछ और देखने के लिए पिलेगा लेकिन कहीं ने कई हर एक उस मोड पर और रड़ना फोर्श्री चैनल के माध्यम से आप सभी को बताया गया और आपको समझाने का जो प्यास है वो किया गया कि आपका ओर डिले क्यों हो रहा है चाहे मोहन पुरानी हो या कोई भी अपडेट हो अगर सबसे सटी कोई जानकाई दी जाती है तो वो स्रेपोश्री और अडफ और श्री चैनल के माध्यम से ही दी जाती है ऐसे में आप लोग यहाँ पर देख भी सकते हैं अब अगर हम बात करें आपके आदेश को लेकर तो सुपीम को कोट की तरफ से अपना जो आदेश है वो दे दिया गया 31,000 के वारे में 37,000 के वारे में मतलब यह है कि कटॉप 669,000 को संपन करवाया जाए जिन अब्यादी को निफ्टी मिल चुकी है उनसे कोई छेड़ जाड़ अब नहीं होगी लेकिन ऐसे में जो बाकी अब्यादी रह कही है कि जब तक फाइनल फैसला नहीं आ जाता है जैसी फैसला आएगा 37,000 के वारे में सीटों पर आपको देखने के लिए मिल भी जाएगा तो सडनली यहां पर जजिस की तरफ से कह दिया गया है मतलब तीन महीने के बाद गाहा है वैसे तो कि अंत्य जो सरकार की तरफ से मानस तै किये गए थे उन मानक पर सिच्छा मित्रों को इलैक्शेशन नहीं दिया जा सकता है लेकिन एक और नहीं भरती में उनको यहां से मौका मिल जाएगा मतलब इस पर चता यह है कि अब 31,000 को यहां से कोई भी समस्या नहीं है लेकिन इसके अलावा जैसे कि आप सभी क को बताए कि एक आंसर की का मुद्दा लगा हुआ है अभी इस मुद्दे को लेकर सुनवाई होना बाकि है जिसमें आप सभी को बताऊंगा जो भी जानकरी निकलेगी लेकिन कहीं नहीं जो में पॉइंट यहां फसा पड़ा था आपके और को लेकर बहुता कटव मुद्द अब अगर बात के आदेश को लेकर कि आदर किस परकार आप सभी को देखने के लिए मिला है तो जैसा कि मैं आप सभी को वेसा बताता था और की डबल बैंच का जो आदेश होगा वो काफी जादा महत्पूद हएगा क्यों हो आप सभी को पताए जजजस की तरफ से सवाल प पहस की कि को कहीनी की समझाने का प्यास किया गया कि कटॉंफ बात में क्यों लगा अब ऐसे में एक सवाल ये भी था कि 60-65 जादा रखा गया तो जादा रखने का रिजजन क्या था ये भी समझाने का प्यास हुआ कि अर्चाट याथ 500 सिच्चक वर्ति के अंदर यहां पर स तो ऐसे में जिस कटोफ को जादा कहा जा रहा था उस कटोफ पर लगबग डेड़ लाग अभ्यति पास हो जाते हैं तो यहां पर सुप्रीम कोड की तरफ से इस पॉइंट को काफी सभी तरीके से समझा गया और सी के आदा पर आपको डिसीजन देखने के लिए साथ में जैसा कि आप सभी को बताहें मैंने भी कई वार आप सभी को बताया था कि जो सरकार की तरफ से यहां पर एक पॉइंट रखा गया था आपको याद समय के अंदर हमारे पास पदों की संक्या काफी ज़्यादा खाली है उन पदों पर आगामी समय में सिच्छा मित्यों के यहां पर एक और मुखा दिया जा सकता है जैसा कि सरकार की तरफ सी के अंदर लिखा गया था उसी के आधार में सुपीम कोड ने सही मानते हुए कि 60-62 में जब एक लाग श्यालीस अभ्याथी पास है और 40-45 में लगब अभ्याथी के संक्या 3 लाग हो जाती है तो 60-65 को सही मानते हुए 31-37-37-349 शार्थों की निवक्ति पर महल लगा दी है ले जो कि सरकार की ताप से कहा भी गया था कि आगामी समय के अंदर जो भी प्राइमरी के अंदर बद्रिक्त है उस पर एक नई भरती देखने के लिए मिलेगी लेकिन चीसा कि आप सभी को पता है जो एक्यावन अजार पतोंगे उस पर सिच्छा मित्रों को मौका देते हुए और इस पर मैंने आपको पहले भी कहा था यह काफी ज़्यादा मैत्वूर पॉइंट भी रहा और अब ऐसे में जो नई सिच्छक वरती आएगी वह लगबग 51,000 प्रदों पर हो सकती है प्रदों की संक्या उपर उन्हीं की बजाए कम देखने के लिए मिल जाती है कई बार क्योंकि 68,500 वाले अभ्याती केस करते रहते हैं उनको यह मौका मिल जाता है तो एक क्यावन जार आप लोग मान करे के चलिए कि नहीं सिच्छक वरती आएगी जो अभ्याती रहे गए चूट गए उनको यहां पर क्यावन जार के अंदर मौका मिल जाएग क्योंकि अभी सिर्फ ऑपरेटिव पार्ट पढ़कर के सुनाया गया है लेकिन जानगाई इस परस तरीके से आप सुभी के धामने है कि सिच्छा मित्यों को एक और मौका 51,000 में दिया जाएगा अब ऐसे में जो 37,000 कि 31,000 सिच्छकों को काफी लंबा इंतिजार था वो अं में यह भी मैंने आपको बताया था कि 60,000 अगर आपको देखने के लिए मिलेगा तो उसमें सबसे बड़ा एहम लोल होगा वो सुपीम कोट के आदेश का नहीं होगा वो कहीं नहीं की आपके डवल वेंच के आदेश का होगा क्योंकि उस आदेश के अंदर पंकरज कुमार जैस्वाल सरकीतब से कई ऐसे पॉइंट लिखे गए थे जो कि आप लोगों के लिए मैत्पूर्ण थे और उनी पॉइंटों के आदार पे आपको 60,000 देखने के लिए मिला और साथ में जैसा कि आप सुभी ने यह भी देखा था कि सुपीम कोट के और के अंदर एक और माम प्रास किया गया था कि अगर कोई भी सिच्छामित 97,90 लेकर के आ जाते हैं और ऐसे में उनको भारांग मिल जाता है तो बीएट बीटी से अब यहां से बाहर हो जाएगा क्योंकि आप सभी के सामनी जानगाई मैंने बताई थी लेकिन सिच्छामित 40,45 पर जारा पास होएं करने की बाते हुई जो आपको जानकाई हमिसा और फर्ष्टी चैनल के माध्यम से तमाम विसलेशनों के माध्यम से समझाई थी वहीं अन्तित आप सभी के सामनी जो ओडर है वो देखने के लिए मिला है डेस आई शुब कामना है आप सभी को जो भी उनेता जा सिच्छक भर सभी आपको देखने के लिए मिलेगी जो कि 51,000 प्रदों पर होगी सिच्छा मित्तों के साथ में शामिल किया जाएगा उनको इस परती के अंदर रखा गया है सुप्रीम कोड के आदेश के अनुसार तो ऐसे में जो भी जैसे भी उप्टेट निकले के लगा था आप सभी को watching this video